Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. So my dear friends, UGC NET 2021 का जो पेपर था वो कोई इजी पेपर, कोई सिंपल पेपर नहीं था, पेपर बहुत ही ट्विस्टेड था। और इस सीरीज के अंदर हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं UGC NET 2021 में आए हुए सवाल। यूनिट वाइज डिस्कशन आपके साथ चल रहा है सभी शिफ्ट्स के ऊपर। और आज जो यूनिट के सवाल आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं that is business statistics and research. तो आइए देखते हैं कि इस यूनिट से किस तरीके के सवाल आपसे घुमा फिरा के पूछे गए थे और उन्हें सॉल्व करने की कोशिश यहाँ पे करते हैं। तो आइए let's quickly start this discussion. चलिए तो आगे बढ़ने से पहले एक बार फटाफट से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बता देते हैं। तो my dear friends, अगर आप UGC NET Commerce Management के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो हमारे पास बहुत से कोर्सेज हैं आपके लिए। आपके प्रीवियस ईयर्स की प्रैक्टिस करने के लिए अलग से कोर्स है, टेस्ट सीरीज है और कंप्लीट कोर्स जो है उसमें आपकी एंड टू एंड सारी कवरेज हो जाती है आपके सिलेबस की। आप उसे भी रेफर कर सकते हैं। आपको सारी डिटेल्स हमारी वेबसाइट या फिर ऐप पे मिल जाएंगी। चलिए तो यहाँ पे हमारे पास सवाल है which of the following are correct about complementary events. तो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट मतलब एक होगा तो दूसरा नहीं होगा। तो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट जैसे प्रोबेबिलिटी हेड आने की अगर हमारी एक इवेंट है तो इसका कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट क्या होगा कि हेड मेरा ना आए। प्रोबेबिलिटी मेरा डाइस मैंने थ्रो किया वन आ जाए, और इसका कॉम्प्लीमेंट्री क्या होगा कि प्रोबेबिलिटी वन ना आए, टू से लेके सिक्स तक कोई नंबर आ जाए। तो इस तरीके से हमारे कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट होते हैं, ठीक है जी। तो कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट को अगर आप ऐड कर दोगे, हेड और हेड ना आए, इन दोनों की प्रोबेबिलिटी को ऐड कर दोगे तो टोटल आपका कितना बनेगा, वन बनेगा। ये भी वन बाई टू है आपका, ये भी वन बाई टू है। ऐसे ही ये आपका वन बाई सिक्स है और वन ना आए, बाकी पांच में से कोई आए तो फाइव बाई सिक्स और इन दोनों का टोटल भी वन ही बनेगा। तो इनकी प्रोबेबिलिटी हमेशा वन बन जाएगी। म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होंगे, यानी कि एक होगा तो दूसरा यहाँ पे नहीं होगा, ये आपके म्यूचुअली एक्सक्लूसिव होंगे, ठीक है जी। और साथ ही कलेक्टिव एग्जॉस्टिव होंगे, यानी कि अगर हम इन सभी को जोड़ देंगे तो हमारा पूरा सैंपल स्पेस हमारे पास निकल आएगा। तो हमारे पास अगर हेड और नॉन हेड को जोड़ देंगे तो हमारा पूरा कवरेज यहाँ पे हो जाएगा। तो कलेक्टिवली आपकी एग्जॉस्टिव भी है, ठीक है जी। तो आपके म्यूचुअली एक्सक्लूसिव भी हैं, इनकी प्रोबेबिलिटी वन भी बनती है, कलेक्टिव एग्जॉस्टिव भी है। अब क्या ये इंडिपेंडेंट है? इंडिपेंडेंट नहीं है, क्योंकि हेड और हेड ना आए तो हेड ना आए ये किस पे डिपेंडेंट है, आपके प्रोबेबिलिटी हेड आने पे। तो दोनों एक दूसरे पे इस तरीके से डिपेंडेंट होगी कि अगर एक आएगा तो दूसरा नहीं आएगा, तो ये डिपेंडेंसी इनके बीच में क्रिएट हो गई है, ठीक है जी। तो ये इंडिपेंडेंट तो नहीं होंगी। सो करेक्ट आपका जो आंसर बनेगा that is going to cover up A, C and D. Your answer is going to be option number four. And my dear friends, आपके साथ complementary events, exhaustive events, mutual exclusive events, ये सारी कोर्स में कवर अप की गई थी। तो ये सवाल के अंदर अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं तो आसानी से आप इसे हैंडल कर सकते थे।
चलिए अगला सवाल हमारे पास है, which of the following statement is correct. Coefficient of variance, ये आपका क्या होता है? ये आपका होता है standard deviation divided by mean into 100। ठीक है, तो बेसिकली आप यहाँ पे क्या निकाल रहे हैं, आप निकाल रहे हैं पर यूनिट ऑफ मीन अपना स्टैंडर्ड डेविएशन आप निकाल रहे हैं। कंपैरिजन में बहुत मदद करता है आपकी ये, और यहाँ पे इसे बिल्कुल करेक्टली डिनोट किया गया है। सो वन इज आपका करेक्ट। अगर किसी आपकी सीरीज की वैल्यू नेगेटिव है तो स्टैंडर्ड डेविएशन नेगेटिव हो जाएगा जी। स्टैंडर्ड डेविएशन तो आपका कभी नेगेटिव हो नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे सब स्क्वायर कर देते हैं हम। किसी वैल्यू को मल्टीप्लाई करते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन से या पता नहीं 6 से, कोई तो स्टेटमेंट ही कुछ क्लियर नहीं हो रही है कि variance should be multiplied by 36। ये स्टेटमेंट आपकी कोई खास क्लियर हो ही नहीं रही है। Standard deviation is equal to square of variance, तो ये गलत है क्योंकि standard deviation is equal to square root of variance ये आना चाहिए था। तो ओनली करेक्ट हमारे पास जो बना वो बना option number 1, so that is going to be the answer for this question. And my dear friends, ये सारी चीजें कोर्स में भी आपके साथ डिस्कस कर रखी थी, तो सवाल में आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। चलिए यहाँ पे सवाल है, for a Poisson distribution variable x, p x is equal to 0 is equal to 2 p x is equal to 1, हमसे स्टैंडर्ड डेविएशन पूछा जा रहा है। तो पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन के लिए अगर आपको निकालना हो मीन या स्टैंडर्ड डेविएशन, वो आपका क्या होता है, वो आपका ये होता है रूट एम। स्टैंडर्ड डेविएशन आपका होता है रूट एम। ठीक है जी, तो अगर आपको ये निकालना है तो आप किस तरीके से निकाल सकते हैं, पहले तो फॉर्मूला लगाना पड़ेगा पॉइसन डिस्ट्रीब्यूशन का, e to the power minus m, m to the power x divided by x factorial. तो अगर हम निकालें p x is equal to 0, तो x को अगर हम 0 रख देते हैं तो e to the power minus m, m to the power 0 divided by 0 factorial, तो ये तो आपका basically e to the power minus m ही आ जाएगा। अगर मैं निकालूं p x is equal to 1, तो ये क्या आएगा, e to the power minus m, m to the power 1 divided by 1 factorial, तो ये आपका क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा m e to the power minus m। अब इसको इस रिलेशनशिप में अगर हम पुट कर देते हैं, रिलेशनशिप के अंदर पुट कर देते हैं, यानी कि e to the power minus m is equal to 2 into m e to the power minus m, तो e to the power minus m ये आपके कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये बना 1 is equal to two m। m की वैल्यू अगर मुझे निकालनी हो तो ये आ जाएगी क्या आपकी वन बाय टू या फिर पॉइंट फाइव, तो ये मेरा हो गया मीन या फिर वेरिएंस। अगर मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है तो वो इसका अंडर रूट हो जाएगा, यानी कि अंडर रूट पॉइंट फाइव, तो अंडर रूट पॉइंट फाइव मेरे पास आ रहा है ऑप्शन 3 में, so that is going to be the correct answer. And my dear friends, आपके साथ ये फॉर्मूलाज और ये सारे जो टर्मिनोलॉजी हैं कोर्स में डिस्कस किए गए थे, तो स्टैंडर्ड डेविएशन आपको इस तरीके से निकालना था और अगर आप ऐसे निकालते तो सवाल में आपको कोई दिक्कत नहीं आती। चलिए अगला सवाल यहाँ पे हमारे पास है, for a given set of paired data correlation and regression coefficients have been calculated as being equal to R, BXY and BYX respectively. Now each value of the X series is divided by 5, तो आपका correlation coefficient पे, तीनों coefficient पे कितना चेंज आएगा।
तो कोरिलेशन कोएफिशिएंट पे तो कोई चेंज नहीं आएगा क्योंकि वो चेंज ऑफ ओरिजिन और चेंज ऑफ स्केल के इंडिपेंडेंट होता है। बट आपके जो बाकी दोनों रिग्रेशन कोएफिशिएंट है उनमें यहाँ पे हमारे पास चेंज आ जाएगा। कितना चेंज आएगा आइए उसे देखने की कोशिश करते हैं। तो आपके पास ओरिजिनली x और y दो यहाँ पे वेरिएबल्स थे, अब इनके अंदर हमने चेंज किया और अब ये हमारे पास ऐसे मान लेते हैं बन गए u और v। तो अगर हमारा u जो है is equal to x by c और v जो है it is equal to y by d। तो अगर ये रिलेशन चल रहा है तो हमारे रिग्रेशन कोएफिशिएंट में जो चेंज आता है उसे इस तरीके से डिनोट किया जाता है b x y is equal to b u v into c by d. और बी वाई एक्स की अगर मैं बात करूं is equal to b v u into d by c, इस तरीके से डिनोट किया जाता है। तो अब हमारा सवाल हमें कह रहा है कि हमने y में तो कोई चेंज नहीं किया, यानी कि d में, d तो हमारा वन ही है, मतलब कोई चेंज आया नहीं है, पर हमारा u में, हमारा जो x है उसमें चेंज आया, x को डिवाइडेड बाय फाइव किया तो c की वैल्यू आपकी बन जाएगी फाइव। ठीक है जी। अब हमें निकालना है नया रिग्रेशन कोएफिशिएंट, यानी कि बी यू वी की वैल्यू निकालनी है। तो इसकी वैल्यू निकालनी है, c मेरे पास फाइव है, d में तो कोई चेंज है ही नहीं है तो वन ही है, और बी एक्स वाई ओरिजिनल वाला है मेरा। तो अब क्या हो गया, बी यू वी कितना हो जाएगा, जो नया रिग्रेशन कोएफिशिएंट है ओरिजिनल वाले को डिवाइड कर देगा, ठीक है, b x y divided by five हो जाएगा। और ऐसे ही यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो ये मेरे पास कितना आएगा, ये मेरे पास डी की वैल्यू में तो कोई चेंज है नहीं तो वन ही है, और सी की वैल्यू में यहाँ पे फाइव डाल दूंगा, तो मेरे पास जो नया रिग्रेशन कोएफिशिएंट आएगा is equal to five multiply by b y x, यानी कि बी वाई एक्स में फाइव मल्टीप्लाई हो जाएगा, एक्स, बी एक्स वाई में फाइव डिवाइड हो जाएगा। तो ये आपको कहां पे देखने को मिल रहा है, ये हमें ऑप्शन नंबर फोर में देखने को मिल रहा है कि आर में कोई चेंज नहीं है, बी वाई एक्स आपका फाइव बी वाई एक्स हो गया और बी एक्स वाई आपका b x y by five हो गया। तो that is why option number four is going to be the correct answer. And my dear friends, correlation coefficient की प्रॉपर्टीज और रिग्रेशन कोएफिशिएंट में क्या चेंज आता है ओरिजिन और स्केल के चेंज होने की वजह से, ये सारे कोर्स में आपके साथ डिस्कस किए गए थे। तो इसीलिए उम्मीद करता हूं ये सवाल आप सॉल्व कर पाए होंगे, आपको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आई होगी। चलिए, तो यहाँ पे सवाल है, if each value of a series is decreased by k, which of the following does not hold in this context? तो बेसिकली क्वार्टाइल्स के ऊपर origin of change of origin से क्या चेंज आने वाला है ये आपसे पूछा जा रहा है। क्वार्टाइल्स भी कवर्ड है यहाँ पे, क्वार्टाइल डेविएशन भी है, कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन भी यहाँ पे कवर्ड है। तो क्वार्टाइल्स आपके पास क्या होते हैं, Q one, Q two, Q three आपके पास ये क्वार्टाइल्स होते हैं, ठीक है जी। और यहाँ पे अगर हमें क्वार्टाइल डेविएशन निकालना हो तो वो आपकी निकलती है Q three minus Q one, ठीक है, इसे डिवाइड बाय टू कर देते हैं। अगर कोएफिशिएंट ऑफ क्वार्टाइल डेविएशन निकालना हो तो Q three minus Q one divided by Q three plus Q one. तो इस तरीके से आपकी अप्रोच रहती है, ठीक है। तो अगर हम इस सवाल को देखो, अगर तो आप लॉजिक लगा के सॉल्व कर सकते हो। लॉजिक आपका ये लगेगा जैसे मीडियन के अंदर ओरिजिन और स्केल चेंज होने से चेंज होता है, वैसे क्वार्टाइल में भी चेंज होगा। अगर आप ये लॉजिक लगा के सॉल्व कर लो, फटाफट कर लोगे।
अगर आपको सवाल को और बारीकी से समझना हो तो आइए मैं आपको समझाता हूं। हम एज्यूम कर लेते हैं कि हमारे पास एक सीरीज है, ठीक है, मैं एज्यूम करता हूं एक सीरीज है टू फोर सिक्स एट टेन, कितनी टर्म्स हो गई ये हमारे पास हो गई फाइव, इसको एट कर लेते हैं, सिक्स सेवन कर लेते हैं, टेन ट्वेल्व और फोर्टीन, सेवन टर्म्स हो गई, ठीक है जी। हमारे पास यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर में ही मैंने इन टर्म्स को लिख दिया। अगर मुझे क्वार्टाइल वन निकालना हो तो क्वार्टाइल वन निकालने के लिए हमारी कौन सी टर्म होती है, number of terms plus one divided by fourth term. तो seven plus one divide by four यानी कि सेकंड टर्म, ये मेरे पास क्वार्टाइल वन हो गई। थर्ड क्वार्टाइल मेरे पास कौन सा बनेगा, थर्ड क्वार्टाइल मेरे पास बनेगा n plus one by four into third. तो आपको ये टर्म देखनी है, तो ये आपके पास कौन सी टर्म हो गई, ये बेसिकली आपके पास सिक्स्थ टर्म हो गई, तो ये आपका थर्ड क्वार्टाइल बन जाएगा, ठीक है। तो अब अगर आपको क्वार्टाइल डेविएशन निकालनी है तो आप कैसे निकालते, Q three minus Q one divided by two कर देते, तो Q three minus Q one आपका क्या हो गया, twelve minus four eight divide by two, आपकी क्वार्टाइल डेविएशन फोर निकल कर आ जाती। तो ओरिजिनली हमारी जो क्वार्टाइल डेविएशन है वो यहाँ पे फोर निकल कर आ रही है। अब देखते हैं चेंज आता है कि नहीं आता। अगर हम हर एक वैल्यू को decrease by k, let's assume कि के की जगह हम ले लेते हैं कि हर वैल्यू को हमने वन से डिक्रीज कर दिया, तो हमारे पास नया डाटा सेट क्या बन गया, वन थ्री फाइव सेवन नाइन इलेवन और थर्टीन। ये मेरे पास यहाँ पे एक नया डाटा सेट बन गया। अब इसके अंदर भी ये क्वार्टाइल वन हो जाएगा और ये मेरा क्वार्टाइल थ्री हो जाएगा, ठीक है। अगर इनकी क्वार्टाइल डेविएशन निकालें eleven minus three divided by two, तो ये आपका कितना आ गया, ये भी फोर ही हो गया। तो वन वाला तो आपका ट्री हो गया। Coefficient of quartile deviation, coefficient of quartile deviation यानी कि ये फॉर्मूला आपको यहाँ पे लगाना है जी। Q three minus Q one करिए जी, Q three minus Q one आपका ट्वेल्व माइनस फोर ये आ गया एट, ट्वेल्व प्लस फोर कीजिए नीचे तो ये आपका कितना हो गया सिक्सटीन, तो एट बाई सिक्सटीन ये आपका आ गया वन बाई टू, ठीक है। ये तो आपका हो गया ओरिजिनल। अगर रिवाइज्ड निकालना हो, रिवाइज निकालना हो तो Q three minus Q one आपका कितना हो गया इलेवन माइनस थ्री ये आपका हो गया एट, और अब कितना है आपका डिनोमिनेटर, ये हो गया इलेवन प्लस थ्री यानी कि ये हो गया आपका फोर्टीन। अरे भाई यहाँ तो डिनोमिनेटर आपका कम हो गया, डिनोमिनेटर आपका कम हो गया यानी कि आपकी ये जो वैल्यू है यहाँ पे जो रिवाइज्ड वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, रिवाइज्ड वैल्यू आपकी यहाँ पे बढ़ जाएगी। This value is going to increase, denominator के कम होने से आपकी वैल्यू इंक्रीज हो जाएगी। तो coefficient of quartile deviation remain unchanged, ये आपकी स्टेटमेंट गलत हो जाएगी और यही आंसर यहाँ पे दे रखा है इस सवाल का। अगला है जी, lower and upper quartile value each increases by k. तो lower and upper quartile value Q one और क्यू थ्री, क्या ये इंक्रीज हो रही है? नहीं सर, ये तो डिक्रीज हो रही है। तो मेरे को तो इस स्टेटमेंट में भी गड़बड़ लग रही है, ये स्टेटमेंट भी मेरे हिसाब से पूरे तरीके से सही नहीं है।
इसके बाद है quartile coefficient of dispersion rises. तो हाँ, क्वार्टाइल का कोएफिशिएंट ऑफ डेविएशन जो है वो तो राइज कर रहा है, ये तो हमने देख लिया कि डिनोमिनेटर कम होगा तो आपकी वैल्यू जो ओवरऑल है वो यहाँ पे इंक्रीज कर जाएगी। तो मेरे हिसाब से टू और थ्री दोनों में कुछ गड़बड़ सी है, बट जो ऑफिशियल आंसर है that is option number two. But उम्मीद करता हूं जो कंसेप्ट इन्वॉल्व है इसके पीछे वो आपको यहाँ पे समझ आ गया, वो यहाँ पे समझना ज्यादा जरूरी था। चलिए अगला सवाल है, if each value in a given data set is divided by four, how will it affect Karl Pearson coefficient of skewness? तो Karl Pearson coefficient of skewness आपको कैसे निकालते हैं जी? Mean minus mode divided by standard deviation. ठीक है जी, तो अगर हमने सभी वैल्यूज को डिवाइडेड बाय फोर कर दिया, डिवाइडेड बाय फोर कर दिया तो क्या होगा, आपका मीन भी डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगा, मोड भी डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगा। ठीक है, मीन भी डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगा, मोड भी डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगा और स्टैंडर्ड डेविएशन भी डिवाइडेड बाय फोर हो जाएगा। ठीक है, और अगर आप इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा कि अंदर तो आपका mean minus mode divided by standard deviation ही रह जाएगा, वन बाय फोर और वन बाय फोर दोनों आपका बाहर निकल के आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, ओवरऑल वैल्यू में आपका कोई चेंज नहीं आएगा, ओवरऑल वैल्यू अनचेंज ही रहेगी। So correct answer is going to be option number three. आप एक्चुअल वैल्यूज लेके भी इसे सॉल्व करके देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि भाई कोई चेंज यहाँ पे नहीं आता। And my dear friends, Karl Pearson का कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस का फॉर्मूला और साथ ही आपका मीन, मोड, स्टैंडर्ड डेविएशन, इनमें क्या चेंज आता है ओरिजिन और स्केल के चेंज होने से, ये आपके साथ डिस्कस किया था। तो अगर आप इस जानकारी को सवाल में अप्लाई करते तो इसके आंसर तक आप आसानी से पहुंच जाते। चलिए अगला सवाल है, coin and a pair of dice are tossed together. अब देखो इसमें ना लैंग्वेज पढ़नी बहुत जरूरी है सही से। एक तो कॉइन है और एक पेयर ऑफ डाइस है, यानी कि दो डाइस है यहाँ पे जिनको हमने टॉस किया है। तो टोटल पॉसिबल आउटकम कितने होंगे? कॉइन के तो दो ही होते हैं, एक डाइस के छह हो गए, दो टॉस की, दो यहाँ पे हमने टॉस किए तो कितने हो जाएंगे? तो यहाँ पे दोनों के छह छह हो जाएंगे, सिक्स इंटू सिक्स हो जाएगा। तो टोटल आपकी सैंपल स्पेस कितनी बनी? Two into six into six, ये आपके सेवेंटी टू बनेंगे और करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू बन जाएगा। And my dear friends, possible outcome, sample space, ये सारी टर्म्स आपके साथ कोर्स में भी डिस्कस की गई थी, तो सवाल आपके लिए आसान ही रहा होगा। चलिए अगला सवाल हमारे पास है असर्शन रीजन का। असर्शन में लिख रहे हैं mean deviation is about 80% of standard deviation, quartile deviation is about two third of the standard deviation. अब ये दोनों स्टेटमेंट्स आपकी इंडिविजुअली तो सही है, बट यहाँ पे रीजन असर्शन तो कुछ मैच नहीं कर रहे, कुछ ऐसा रीजन तो नहीं बन रहा इस चीज का, और इसीलिए करेक्ट आंसर हमारे पास बनेगा ऑप्शन नंबर टू का। एंड माय डियर फ्रेंड्स, ये रिलेशंस आपके साथ कोर्स में भी कवर अप किए गए थे, तो इस सवाल में आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी।
तो चलिए यहाँ पे सवाल है मैच द फॉलोइंग का। लिस्ट वन और लिस्ट टू आपको दे रखी है। लिस्ट वन आपसे कह रही है probability distribution, binomial distribution, hypergeometric distribution और यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन। और दूसरी तरफ जो है आपसे पूछी जा रही है इनकी स्टैंडर्ड डेविएशन। आपसे पूछा जा रहा है कि इनकी स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होती है। तो प्रोबेबिलिटी और बाइनोमियल ये तो आप आसानी से मैच कर सकते हैं कि प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन आपका सेकंड से मैच करेगा और बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन एनपीक्यू का अंडर रूट ये आपका थ्री से मैच करेगा। तो ए और टू और बी, ए टू और बी थ्री की अगर आप मैचिंग देखेंगे तो वन और टू में आपको देखने को मिल रही है, थ्री फोर तो आंसर नहीं बनेंगे। अब जो सी और डी की मैचिंग है ये, ये डिस्ट्रीब्यूशंस नॉर्मली हम नहीं पढ़ते हैं। हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन जो है उसके जो स्टैंडर्ड डेविएशन है इसका फॉर्मूला हमारे पास रहता है ये वाला जो पॉइंट नंबर फोर में दे रखा है, और यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन का जो फॉर्मूला रहता है वो पॉइंट नंबर वन में जो दे रखा है, this is the formula of standard deviation of uniform distribution. तो इस तरीके से आपकी मैचिंग यहाँ पे होनी थी और करेक्ट आंसर यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर वन का बनना था। सवाल थोड़ा सा टिपिकल था, ऐसे डिस्ट्रीब्यूशंस नॉर्मली एग्जाम में नहीं पूछे जाने चाहिए, बट उन्होंने पूछे और ऑप्शंस भी ऐसे घुमाए ताकि आपको एग्जैक्टली पता हो सारे मैचिंग, तभी आप अपना आंसर यहाँ पे लगा सकेंगे। My dear friends, binomial distribution और आपके साथ प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन, इनका स्टैंडर्ड डेविएशन और वेरिएंस तो आपके साथ कोर्स में डिस्कस किया ही गया था, तो इसमें तो कोई दिक्कत आपको नहीं आई होगी। तो चलिए यहाँ पे अब ब्रीफली डिस्कस कर लेते हैं हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन को भी। तो हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन जो है एक प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है जो कि बहुत सिमिलर है हमारे बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन से। बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन और इसमें एक छोटा सा अंतर है, वो आपको भी बताएँगे। एक एग्जांपल देखते हैं हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन का। तो कहा कि एक डेक ऑफ कार्ड्स है, उसके अंदर आपके 20 कार्ड्स हैं, 6 उसमें से रेड हैं और 14 आपके ब्लैक कार्ड्स हैं। आपने 5 कार्ड्स ड्रॉ किए हैं रैंडमली विदाउट रिप्लेसमेंट, यानी कि आपने रिप्लेस नहीं किया, जो कार्ड उठाया उसे वापस नहीं डाला। अगर आप रिप्लेसमेंट कर देते तो ये आपका बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का केस बन जाता, बट क्योंकि यहाँ पे रिप्लेसमेंट नहीं किया है इसीलिए ये बाइनोमियल नहीं बना और इसे हमने नाम दिया हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन। आपको निकालनी है probability that exactly 4 red cards are drawn. तो देखो यहाँ पे आपको टोटल 20 कार्ड्स हैं, उसमें से आपने 5 ड्रॉ किए, आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि एग्जैक्टली 4 ही मेरे रेड कार्ड आए। तो टोटल केसेस आपके कैसे बन सकते हैं, आपने 20 में से अगर 5 कार्ड ड्रॉ करने हैं तो टोटल केसेस आपके ये ट्वेंटी सी फाइव बन गए, ठीक है जी। और अब आपको क्या चाहिए, अब आपको 5 कार्ड चाहिए जिसमें से 4 आपके रेड होने चाहिए, टोटल आपके 6 रेड हैं, 6 में से 4 रेड करने का आपका ये, अ, ऐसे आप लिख देंगे इसे सिक्स सी फोर, और बाकी जो बचे आपके पास 14 ब्लैक कार्ड हैं, आप उसमें से एक ड्रॉ करेंगे ताकि आपके टोटल यहाँ पे 5 कार्ड ड्रॉ हो जाए। तो इस तरीके से आप यहाँ पे अपनी प्रोबेबिलिटी निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से इसका यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी फंक्शन है वो यहाँ पे लिखा जाता है।
और देख, आप देख सकते हैं कि इसे हम अगर पूरी नोटेशन की फॉर्म में लिखें तो इस तरीके से लिखते हैं, आपका बड़ा के छोटा के बड़ा एन और छोटा एन। तो इस तरीके से टर्मिनोलॉजी इसके अंदर यूज कर लेते हैं। कई बार आपको कुछ और टर्मिनोलॉजी भी देखने को मिल सकती है, कई जगह एम और एन लिखा हुआ भी मिल सकता है। तो आपको नॉर्मली समझना है कि इस तरीके से आपकी हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन होती है। और इसके अंदर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग जो यहाँ पे हमने ये टर्मिनोलॉजी यूज करी है उसका क्या मीनिंग है। जैसे बड़ा के हमारा डिनोट करता है number of success in the population. तो आपकी पॉपुलेशन यहाँ पे क्या थी, 20 कार्ड्स की थी। 20 कार्ड्स में आपके सक्सेस वाले कार्ड कितने थे, 6 थे। तो बड़ा के आपका क्या हो गया, 6 हो गया। K is the number of observed successes, तो छोटा के है आपका जो आपने सक्सेस ऑब्जर्व करी। तो हमने यहाँ पे कितनी ऑब्जर्व करी, हमने केवल 4 ऑब्जर्व करी। आपका बड़ा एन है पॉपुलेशन साइज यानी कि 20, छोटा एन आपका है नंबर ऑफ ड्रॉज। तो नंबर ऑफ ड्रॉज हमारे पास कितने हुए थे यहाँ पे, 5 हुए थे। तो ये आपकी यहाँ पे जो टर्मिनोलॉजी है वो इस्तेमाल की जाती है। और ये बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन से अलग है, वो आपको बता दिया, क्योंकि यहाँ पे, यहाँ पे जो है रिप्लेसमेंट नहीं हो रही है, विदाउट रिप्लेसमेंट ये आपका एक्सपेरिमेंट हो रहा है। अगर इसका मीन निकालना हो तो मीन का फॉर्मूला आपका इस तरीके से है, वेरिएंस निकालना हो तो इसका फॉर्मूला आपका इस तरीके से, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना होगा तो उसका अंडर रूट यहाँ पे कर देंगे। तो ये फॉर्मूलाज भी अब आपको थोड़े से ध्यान में रखने पड़ेंगे, क्योंकि अब examination में एक बार सवाल पूछ लिया तो हो सकता है आगे भी इस तरीके का सवाल आपसे पूछा जाए। आइए यहाँ पे यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन को भी एक बार ब्रीफली देख लेते हैं। तो यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन को रेक्टेंगुलर डिस्ट्रीब्यूशन भी कहा जाता है। ये ऐसी प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन है जिसमें आपको कांस्टेंट प्रोबेबिलिटी देखने को मिलती है। देखो यहाँ पे इसका एक आपको ग्राफ देखने को मिल रहा है, तो एक रेक्टेंगल सा आप देख रहे होंगे, तो इसीलिए इसे यहाँ पे रेक्टेंगुलर डिस्ट्रीब्यूशन भी कहा जाता है। तो यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन हम ऐसी प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन को बोलते हैं जहाँ पे हर पॉसिबल आउटकम के आने के बराबर बराबर चांसेस हों। जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो अगर आप एक बिल्डिंग में आपने एंटर किया और आप वेट कर रहे हैं लिफ्ट के आने की, कि आपके फ्लोर पे लिफ्ट आ जाए जहाँ पे आप खड़े हैं, तो जब आपने लिफ्ट का बटन दबाया तो 0 से 40 सेकंड्स के बीच में लगते हैं लिफ्ट को आने में। तो 0 से 40 सेकंड के बीच में लिफ्ट कभी भी आ सकती है, हर सेकंड पे आने का उसका बराबर बराबर चांस है, और इसीलिए हम ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन को यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन बोल देंगे। इसके अंदर हमारे दो पैरामीटर्स होते हैं, ए और बी। ए आपका डिनोट करता है मिनिमम और बी डिनोट करता है मैक्सिमम। जैसे यहाँ पे आपका 0 से 40 सेकंड्स था तो ए आपका मिनिमम 0 हो गया और बी आपका मैक्सिमम यहाँ पे 40 हो गया। तो ये आपकी इस तरीके से यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे बन जाती है। और इसके अंदर आपका जो मीन है वो होता है A plus B by two, और आपका जो स्टैंडर्ड डेविएशन है बी माइनस ए का स्क्वायर बाय 12 का अंडर रूट, ये इसका यहाँ पे स्टैंडर्ड डेविएशन होता है।
और यहाँ पे जो इसका प्रोबेबिलिटी फंक्शन होता है वो है one by one divided by B minus A, यानी कि अगर आप इस केस में निकाले one by forty minus zero, तो वन बाय फोर्टी हमारे लिफ्ट के चांसेस है। तो लिफ्ट जो है वो किसी भी टाइम आ सकती है, हर, हर सेकंड पे आने का चांस उसका वन बाय फोर्टी ही यहाँ पे रहेगा। आपकी जो प्रोबेबिलिटी है वो कांस्टेंट रहने वाली है, तो इसीलिए इसे यहाँ पे यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन जो है बोला जाता है। तो उम्मीद करता हूं आपको यहाँ पे ब्रीफली मोटा-मोटा यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन का कंसेप्ट भी समझ में आ गया होगा। चलिए यहाँ पे हमारे पास अगला सवाल है, for binomial distribution with n is equal to 30, q is equal to 0.7, mean और वेरिएंस हमें निकालने हैं। तो n 30 है, अगर q 0.7 है तो p आपका कितना बचेगा, 1 माइनस पॉइंट सेवन यानी कि 0.3 आपका p हो जाएगा। तो मीन अगर आपको निकालना है, मीन तो बहुत ही आसान है, mean is equal to n into p, तो आपका n है 30, p आपका है 0.3, तो ये आपका मीन कितना आ गया, 9 आ गया। अगर आपको निकालनी है यहाँ पे वेरिएंस, वेरिएंस तो आपकी होती है एन पी क्यू, तो आपको क्या करना पड़ेगा, 30 into point three into point seven करना पड़ेगा, तो ये आपका निकल कर क्या आ जाएगा, 6.3 निकल कर आ जाएगा। तो 9 एंड 6.3 यानी कि ऑप्शन नंबर 3 हमारा सीधा सीधा आंसर यहाँ पे बन जाएगा। And my dear friends, binomial distribution का मीन, वेरिएंस, इसके जो भी इंपॉर्टेंट मेजर्स हैं आपके साथ कोर्स में कवर अप थे, तो ये सवाल मेरे अकॉर्डिंग तो बहुत ही आसान आपके लिए रहा होगा। चलिए यहाँ पे सवाल है, for a very large sample size the ratio between standard error and standard deviation is eight is to forty. आपको बताना है जी सैंपल साइज, तो इसको निकालने के लिए आपको फॉर्मूला लगाना पड़ेगा कि आपका जो स्टैंडर्ड एरर होगा या आपका standard deviation divided by root N होने वाला है, जो कि बेसिकली है आपका सैंपल साइज। और इसे अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये कितना निकल कर आएगा, root N is equal to forty by eight, यानी कि ये हो जाएगा हमारा 5। और एन की वैल्यू क्या होगी, रूट यहाँ पे लगा हुआ है, रूट अगर उधर चला जाएगा तो ये स्क्वायर हो जाएगा और इसीलिए एन की वैल्यू जो है वो आपकी यहाँ पे 25 हो जाएगी और करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 1 हमारा बन जाएगा। एंड माय डियर फ्रेंड्स, ये कंसेप्ट आपके साथ कोर्स में भी कवर्ड था, तो आपको फॉर्मूला लगाना था और आसानी से आपका आंसर यहाँ पे निकल आता। चलिए जी, तो यहाँ पे सवाल है, a test that contains a fair sample of the tasks and skills actually needed for a job. तो जॉब के लिए जो आपको टास्क और स्किल चाहिए आपके टेस्ट के अंदर उन्हीं का फेयर सैंपल है। ये कौन सी वैलिडिटी को यहाँ पर डिनोट करता है, ये यहाँ पे कंटेंट वैलिडिटी को डिनोट करता है। So correct answer is going to be option number 2। And my dear friends, आपके साथ डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो वैलिडिटी है वो कोर्स में डिस्कस की गए थे, तो इस सवाल को आप आसानी से हैंडल कर सकते थे।
चलिए अगला सवाल है, which of the following statement is correct about Mann Whitney U test? It is non parametric test, तो ये आपका नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट होता है जी। It requires that the samples are independent, तो ये भी सही बात है। It can be used when populations involved are normally distributed, तो यहाँ पे ये वाला पॉइंट सही नहीं है क्योंकि ये नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट है। It is used to test the null hypothesis that the two populations involved are identical, तो नल, नल हाइपोथेसिस यहाँ पे आपका यही रहता है, तो डी वाला पॉइंट भी आपका सही है। It is always a two tailed test, तो हमेशा टू टेल्ड टेस्ट कहना इसे गलत हो जाएगा। तो ए, बी और डी ये वाले आपके पॉइंट्स सही हो जाएँगे और इसीलिए correct answer is going to be option number 1। And my dear friends, Mann Whitney U test आपके साथ कोर्स में डिटेल में कवर अप किया गया था, तो इस सवाल में भी आपको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। चलिए, तो यहाँ पे हमारे पास सवाल है, which of the following statements are correct about chi square test? The only parameter of chi square distribution is the degrees of freedom, तो ए वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है। Null hypothesis is rejected when calculated variable value of the variable exceeds its critical value, तो ये भी आपकी स्टेटमेंट सही है। रिजेक्टेड रीजन जो होता है गुडनेस ऑफ फिट में, it lies in the right tail of the distribution, तो ये भी यहाँ पे सही है। काई स्क्वायर टेस्ट आपका नॉन पैरामीट्रिक टेस्ट है, तो डी वाली आपकी गलत हो जाएगी। ए बी सी ही आपका आंसर बनेगा। ई वाली भी यहाँ पे आपकी सही नहीं है क्योंकि यहाँ पे आप जो वैल्यू देखेंगे ये डिपेंड करती है टाइप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन पे, और इसीलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे option number 3 A B C only का बन जाएगा। And my dear friends, chi square test और उसके सारे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपके साथ कोर्स में भी डिस्कस किए गए थे, तो सवाल आप आसानी से आंसर कर सकते थे। चलिए अगला सवाल है, non sampling error may arise because of. तो नॉन सैंपलिंग एरर आपके किन कारणों की वजह से अराइज हो सकते हैं? तो हमारे पास दो एरर्स होते हैं, एक तो होते हैं सैंपलिंग एरर और एक आपके पास होते हैं नॉन सैंपलिंग एरर। तो सैंपलिंग एरर बेसिकली आपके कौन से एरर होते हैं जी? तो सैंपलिंग एरर आपके वो एरर होते हैं जो कि तब अकर कर जाते हैं जब आपका सैंपल जो आपने सेलेक्ट किया है वो आपकी पॉपुलेशन को प्रॉपरली रिप्रेजेंट नहीं करता। आपने पॉपुलेशन से सैंपल उठाया और वो सैंपल आपकी पॉपुलेशन को प्रॉपरली रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, और इसकी वजह से आपकी जो पॉपुलेशन की वैल्यू है, जो ट्रू पॉपुलेशन की वैल्यू है और आपकी जो सैंपल की यहाँ पे स्टेटिस्टिक वैल्यू है वो दोनों अलग-अलग आ जाती हैं, डेविएट कर जाती हैं, और इसी डेविएशन को यहाँ पे हम सैंपलिंग एरर बोलते हैं। नॉन सैंपलिंग एरर आपके, अ, किसी और कारण से आ जाते हैं, ह्यूमन एरर की वजह से आ जाते हैं। जैसे आपने डाटा कलेक्शन के टाइम पे वेग डेफिनेशन यूज करी, कलेक्शन का मेथड आपका डिफेक्टिव था, आपने क्वेश्चनर के टाइम पे रॉन्ग एंट्री कर दी, तो ये सब चीजें जो हैं बेसिकली ये आपकी नॉन सैंपलिंग एरर जो है वो बन जाते हैं। तो ये एरर आपके होंगे ही होंगे, चाहे आप सैंपल लीजिए चाहे पूरा स्टडी कीजिए, तो ये एरर तो आपके नॉन सैंपलिंग एरर बन जाएँगे। तो ए, बी और डी तो मेरे सीधे सीधे नॉन सैंपलिंग एरर ही बनेंगे, इसीलिए मैं यहाँ पे मेरे 2 और 3 वाले को तो काट देता हूँ, 1 और 4 में से मुझे चूज करना है। अब सी और ई मेरे पास यहाँ पे बचे हैं, तो ई पढ़ते हैं जी, only a part of the population is observed and expected, expected तो नहीं आना चाहिए था, यहाँ पे मेरे हिसाब से आना चाहिए था enumerated, to avoid census study. तो आप पूरी सेंसस स्टडी करने, करना अवॉइड करना चाह रहे थे और इसीलिए आपने एक पॉपुलेशन के पार्ट को ऑब्जर्व किया, सैंपल को चूज किया और वो सैंपल आपने सही से नहीं चूज किया, that was not representative of your population, और इस वजह से आपका सैंपलिंग एरर अराइज होगा, ना कि नॉन सैंपलिंग एरर। तो मेरे ख्याल से ई वाला पॉइंट आपका सैंपलिंग एरर से जुड़ा हुआ लग रहा है मुझे, और इसीलिए करेक्ट आंसर मेरे अकॉर्डिंग मुझे लग रहा है ऑप्शन नंबर 1 आपका होना चाहिए। और सी वाला जो पॉइंट है, अगर आप इसे आपकी देखो दो यहाँ पे इंटरप्रिटेशन हो सकती हैं, incomplete coverage of the population, तो incomplete coverage of the population को अगर आप इस तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं कि आपने अपने जो डाटा कलेक्ट किया उसमें आपने सही से कवर अप नहीं किया, या आप इस तरीके से इंटरप्रेट कर रहे हैं कि आपने जो सैंपल चूज किया वो सही से सेलेक्ट नहीं किया, तो दोनों वेरिएशंस आपकी आ सकती हैं कि सैंपलिंग एरर है या नहीं है। तो मेरे हिसाब से तो मुझे अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है option number 1, so that should be the answer for this particular question. And my dear friend, sampling और नॉन सैंपलिंग एरर आपके साथ कोर्स में भी डिस्कस किए गए थे, तो इसकी जानकारी आपको पूरी होनी चाहिए थी। चलिए अगला सवाल है, arrange the following steps of formulating research proposal in a logical sequential order. तो माय डियर फ्रेंड्स, आपका जो रिसर्च प्रपोजल फॉर्मुलेट होता है उसमें क्या स्टेप्स होते हैं, आपको उन्हें करेक्ट ऑर्डर में यहाँ पे लगाना है। तो सबसे पहला स्टेप आपका रहेगा कि आप रिसर्च प्रॉब्लम को डिफाइन करें, उसके बाद आप रिव्यू ऑफ लिटरेचर करें, आप अपनी हाइपोथेसिस को फॉर्मुलेट करें और उसके बाद आप यहाँ पे अपनी रिसर्च को डिजाइन करें और फिर अपना जो डाटा कलेक्शन है वो आप यहाँ पे करेंगे। तो इस तरीके से आपकी जो सीक्वेंस है वो रहेगी और ये हमें देखने को मिल रही है हमारे पास ऑप्शन नंबर 4 के अंदर। So that is going to be the correct answer. And my dear friends, आपके साथ ये सारा प्रोसेस कोर्स में भी डिस्कस किया गया था, तो इस सवाल में आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। चलिए अगला सवाल हमारे पास है, arrange the following steps in the process of hypothesis testing in proper sequence. तो आपको फटाफट से इनको रीड करना है और प्रॉपर ऑर्डर में आपको इनको अरेंज करना है। तो 6 स्टेप्स यहाँ पे आपको दे रखे हैं, तो इनको अरेंज करना है जी। तो आइए ट्राई करते हैं अरेंज करने का। तो देखो लास्ट में तो ड्रॉ कंक्लूजन ही है, तो एफ सबसे लास्ट में आपको दिख रहा है, तो एफ को तो आप छोड़ ही दो कि ये तो आपका लास्ट में आना ही आना है। आप बाकी पांचों को अरेंज करने की कोशिश कीजिए। तो सबसे पहला आपका क्या आएगा, बी और ए में से आपको चूज करना है। तो सबसे पहले आपका आएगा जी, आप नल और ऑल्टरनेटिव हाइपोथेसिस को सेटअप कर लेंगे और उसके बाद बी आएगा कि आप अपना लेवल ऑफ सिग्निफिकेंस यहाँ पे डिसाइड कर लेंगे और उसके बाद आप अपने टेस्ट स्टेटिस्टिक्स को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप यहाँ पे, आप यहाँ पे क्या करने वाले हैं, उसके बाद आप यहाँ पे अपना डिसीजन रूल एस्टेब्लिश करेंगे और फिर अपनी कॉम्प्यूटेशंस को परफॉर्म करेंगे एंड देन अपनी कंक्लूजन्स को ड्रॉ करेंगे। सो करेक्ट मैचिंग जो यहाँ पे देखने को मिल रही है वो ऑप्शन नंबर 4 में देखने को मिल रही है। So that is going to be the correct answer.
And my dear friends, hypothesis testing procedure आपके साथ कोर्स में भी डिस्कस किया गया था, तो उम्मीद करते हैं इस सवाल में आपको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आई होगी। चलिए अगला सवाल हमारे पास है, which of the following statements are correct. तो यहाँ पे बेसिकली आपसे z की क्रिटिकल वैल्यू पूछ रहे हैं at different levels of alpha, ये आपसे यहाँ पे पूछ रहे हैं। तो my dear friends, यहाँ पे आपके पास जो करेक्ट स्टेटमेंट्स बनने वाली हैं वो एक तो आपकी जो पॉइंट नंबर वन है, स्टेटमेंट नंबर ए है, वो यहाँ पे सही हो जाएगी। ये बेसिकली फैक्ट्स हैं जो कि आपको याद करने थे। Critical value of Z two tailed और वन टेल्ड टेस्ट के लिए आपको पता होनी चाहिए थी, तो ए वाली आपकी यहाँ पे बिल्कुल सही है जी। और इसके बाद आपकी जो बी वाली है ये भी बिल्कुल वैल्यू सही है। सी वाली वैल्यू जो है ये आपकी सही नहीं है क्योंकि ये टू टेल्ड टेस्ट वाली वैल्यू होती है और ये आपको पॉइंट नंबर ए में भी दे रखा था, तो ए और सी तो एक साथ कभी सही हो भी नहीं सकते थे। और यहाँ पे आपका जो डी है वो वाली वैल्यू भी आपकी बिल्कुल सही है और इसीलिए correct answer is going to be option number three, A, B and D. And my dear friends, ये सारी वैल्यूज है डिफरेंट लेवल्स ऑफ सिग्निफिकेंस आपके साथ डिस्कस भी की हुई थी कोर्स के अंदर। तो इस सवाल को आपको ये वैल्यूज के थ्रू सॉल्व करना था और अगर आपको ये वैल्यूज पता थी तो आप आसानी से इसे सॉल्व कर पाते। चलिए अगला सवाल है, which of the following statements are correct with regard to positively skewed distribution. तो यहाँ पे स्क्यूनेस की बात हो रही है और स्क्यूनेस को मेजर करने के अलग-अलग तरीके हमारे पास अवेलेबल हैं। आप क्वार्टाइल्स के थ्रू भी कर सकते हैं और अपनी जो तीनों एवरेजेस हैं उनके थ्रू भी आप स्क्यूनेस का अंदाजा ले सकते हैं। तो अगर आपकी पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन है तो उसके अंदर आपका mean greater than median greater than mode, एक तो ए वाला आपका ट्रू रहेगा और साथ ही बी वाला तो अब ट्रू नहीं रहने वाला है और साथ ही ई वाला भी अब ट्रू नहीं रहने वाला है। ठीक है, ई में तो तीनों बराबर ही आ रहे हैं तो यहाँ पे तो स्क्यूनेस आपकी होगी ही नहीं। और अगर आपका क्यू थ्री माइनस मीडियन जो है वो ग्रेटर देन होगा मीडियन माइनस क्यू वन से, यानी कि पॉइंट नंबर डी जो है आपका, इस केस में भी आपके डिस्ट्रीब्यूशन को पॉजिटिवली स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे बुलाया जाता है। तो आपका ए और डी वाले केस ही बनेंगे पॉजिटिव स्क्यूड डिस्ट्रीब्यूशन के और इसीलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा ऑप्शन नंबर वन का बन जाएगा। एंड my dear friends, आपके साथ पॉजिटिव और नेगेटिव स्क्यूनेस डिस्कस किया था, या आपके साथ मीन मीडियन मोड की फॉर्म में भी डिस्कस किया था और क्वार्टाइल्स की फॉर्म में भी डिस्कस किया था। तो उम्मीद करता हूं इस सवाल के अंदर भी आपको कोई दिक्कत नहीं आई होगी। चलिए तो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। तो सवाल दिया कि certain bivariate data BYX and BXY have been calculated which is equal to 2.4, 2.4 आपका क्या है जी, BYX है, एंड 0.4, 0.4 आपका क्या बनेगा, BXY बनेगा। If the value of the x series are multiplied by 5, x की सीरीज को हमने क्या कर दिया, मल्टीप्लाई बाय 5 कर दिया, तो x को हमने u में कन्वर्ट कर दिया, तो u क्या है आपका, u है आपका 5 इंटू एक्स।
और यहाँ पे हमने जो y की वैल्यूज हैं उनको कर दिया डिवाइड बाय टू। तो अगर मैं v निकालूं तो v क्या निकल कर आता है, y डिवाइडेड बाय टू। तो इस तरीके से ये मेरा निकल कर आता है। तो अब मेरे से पूछ रहे हैं कि दो कॉफिशिएंट की वैल्यू पे कितना चेंज आएगा, ये आपको यहाँ पे बताना है। तो माय डियर फ्रेंड्स, आपको सिंपली ये चीज पता होनी चाहिए कि अगर आपका u को हम ऐसे लिखते हैं x डिवाइडेड बाय c और v को हम ऐसे लिखते हैं y डिवाइडेड बाय d, तो उस केस में जो आपका bxy बनता है that is equal to buv into c by d, ठीक है जी। और ऐसे ही आपका जो byx बनता है वो यहाँ पे कितना बनता है, bvu into d divided by c, ठीक है। अब यहाँ पे c और d इनकी वैल्यू आपको यहाँ पे निकालनी पड़ेगी। तो मैंने लिखा u is equal to five into x, तो c की वैल्यू क्या हुई, c डिनोमिनेटर में था, तो अगर डिनोमिनेटर में मुझे इस फाइव को लेकर जाना हो तो मैं कैसे लिख सकता हूं, मैं ऐसे लिख सकता हूं x divided by one by five. तो मेरे पास c की वैल्यू क्या बन गई, वन बाय फाइव बन गई। D की वैल्यू तो सीधा सीधा मेरे पास टू ही बन गई। अब मुझे निकालना है नए रिग्रेशन कॉफिशिएंट मेरे क्या बनेंगे। नए रिग्रेशन कॉफिशिएंट हो गए आपके बी यू वी और बी वी यू, ये निकालने हैं मुझे। तो मेरे पास बी एक्स वाई कितना गिवन है, बी एक्स वाई जो मेरे पास गिवन है वो गिवन है पॉइंट फोर। ये बी यू वी मुझे निकालना है और सी की वैल्यू मुझे पता लग गई है ये वन बाय फाइव है और डी की वैल्यू भी मुझे पता चल चुकी है कि ये आपकी टू है। तो बी यू वी की वैल्यू आपकी कितनी निकल कर आ जाएगी, तो ये फाइव नीचे चला जाएगा तो ये आपका टेन हो जाएगा, टेन इंटू पॉइंट फोर, तो ये आपका बेसिकली फोर बन जाएगा। और ऐसे ही यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो बी वाई एक्स की वैल्यू मेरे पास टू पॉइंट फोर है, मुझे निकालना है बी वी यू, डी की वैल्यू मेरे को पता लग चुकी है कि टू है और सी की वैल्यू है आपकी वन बाय फाइव, तो ये वन बाय फाइव आपका ऊपर चला जाएगा तो ये आपका टेन हो जाएगा। और यहाँ पे two point four divided by ten हमारा बी वी यू हो जाएगा, यानी कि पॉइंट टू फोर जो है हमारा बी वी यू हो जाएगा। तो नया बी एक्स वाई मेरे पास फोर आएगा और नया B V X B B Y X मेरे पास पॉइंट टू फोर आएगा। और इसीलिए करेक्ट आंसर जो मेरा यहाँ पे बनने वाला है वो बनेगा option number three. Option number three जो है वो मुझे यहाँ पे करेक्ट आंसर दे रहा है। तो इस तरीके से आपको इस सवाल को सॉल्व करना था। थोड़ा सा सवाल टेढ़ा था, बट अगर आपको पता है कि किस तरीके से अप्रोच रहनी चाहिए तो आप इस सवाल को भी आसानी से सॉल्व कर सकते थे। And my dear friends, course के अंदर भी आपके साथ डिस्कस किया हुआ था कि अगर हम रिग्रेशन कॉफिशिएंट्स के अंदर चेंज कर लेते हैं, उनको डिवाइड कर देते हैं सी और डी से, तो ये आपके जो नए रिग्रेशन कॉफिशिएंट हैं वो इस, इस तरीके से आप उन्हें कंप्यूट कर सकते हैं। तो आपको ये लॉजिक लगाना था सवाल के अंदर और इस तरीके से आपका जो सवाल है वो यहाँ पे सॉल्व हो जाता।
चलिए अगला सवाल है, an economy grows at 5%, 12% and 7% over the last 3 years. The average annual increase for this period would be. तो आपसे पूछ रहे हैं कि एवरेज एनुअल इंक्रीज आपका क्या होगा। देखो यहाँ पे अगर आप नॉर्मली इनकी एवरेज निकालो 5%, 12% और 7%, 5, 12 और 7, ये आपका कितना हो गया, ये आपका हो गया 7 प्लस 7 24 डिवाइडेड बाय 3, ये आपका हो गया 8%। बट माय डियर फ्रेंड्स, अगर आपको ध्यान हो, अगर आपके पास ऐसे परसेंटेजेस गिवन है और आपको इनका एक एवरेज मेजर निकालना है तो आपका अरिथमेटिक मीन की बजाय ज्योमेट्रिक मीन जो है वो इनको बेहतर तरीके से डिनोट करता है। तो ज्योमेट्रिक मीन आपका यहाँ पे कंप्यूट होना चाहिए। ज्योमेट्रिक मीन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि आपका जो अरिथमेटिक मीन है वो ज्यादा होता है और ज्योमेट्रिक मीन आपका अरिथमेटिक मीन से कम होता है, यानी कि ज्योमेट्रिक मीन आपका लेस देन 8% यहाँ पे होने वाला है। तो इसका जो एवरेज एनुअल इंक्रीज होगा that is to be computed through geometric mean, और वो यहाँ पे आपका 8% से कम होगा, और इसीलिए करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पे बनेगा। एंड माय डियर फ्रेंड्स, ऐसा सवाल आपके साथ कोर्स में भी डिस्कस किया था, आपको बताया था कि परसेंटेजेस जो हैं आपको अगर उनको एवरेज फॉर्म में डिनोट करना है तो उनके लिए बेटर रहता है ज्योमेट्रिक मीन निकालें, और ज्योमेट्रिक मीन आपका यहाँ पे अरिथमेटिक मीन से कम आता है, ये आपको प्रैक्टिकली सॉल्व करके भी दिखाया था। तो इस सवाल में उम्मीद करता हूं आपको ज्यादा दिक्कत नहीं आई होगी। चलिए अगला सवाल बहुत ही सीधा सवाल है, which one of the following is correct. कौन सा यहाँ पे करेक्ट है? यहाँ पे प्रोबेबल एरर के फार्मूला दे रखे हैं, तो सही फार्मूला जो हमें दे रखा है वो दे रखा है हमें ऑप्शन नंबर 2 के अंदर। तो ये आपका सही फार्मूला है प्रोबेबल एरर का, so that is why correct answer is going to be option number 2। And my dear friends, ये जो फार्मूला है आपके साथ कोर्स में भी कवर किया गया था, तो इस सवाल में आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। चलिए यहाँ पे सवाल है, type of validity based on showing that the scores on the test are related to the job performance. तो आपके जो टेस्ट के अंदर स्कोर्स आए हैं वो आपकी जॉब परफॉर्मेंस से जुड़े हुए हैं। अगर इस वैलिडिटी को हम यहाँ पे जांच रहे हैं तो इसे हम क्राइटेरिया वैलिडिटी बोलते हैं। सो इसीलिए correct answer is going to be option number 2। And my dear friends, different types of validity आपके साथ नोट्स में कवर अप किया गया था, तो इस सवाल को आप आसानी से हैंडल कर सकते थे। चलिए अगला सवाल है, लिस्ट 1 और लिस्ट 2 की मैचिंग हमें यहाँ पे करनी है। और यहाँ पे लिस्ट 1 की अगर मैं बात करूं तो लिस्ट 1 में हमें देखने को मिल रहा है डिस्पर्शन। डिस्पर्शन बेसिकली बताता है कि आपके डाटा में कितनी वेरिएशन है, तो ये आपका सीधा सीधा यहाँ पे 4 से मैच हो जाएगा। इसके बाद है कार्ल पियर्सन, बाउली और केली के मेजर ऑफ स्क्यूनेस। तो कार्ल पियर्सन का जो मेजर ऑफ स्क्यूनेस है वो आपके मीन और मोड के डिफरेंस के बेसिस पे आप यहाँ पे कंप्यूट करते हैं, और इसीलिए हम यहाँ पे इसे जो मैच कर सकते हैं इसको मैच कर सकते हैं पॉइंट नंबर 2 से, based on the relationship between averages.
और Bowley skewness of Bowley measure of skewness की अगर हम बात करें तो जो बाउली का मेजर है वो आपके क्वार्टाइल्स पे बेस्ड है, Q three plus Q one minus two Q two या फिर मीडियन। इस तरीके से आप बाउली का स्क्यूनेस का मेजर कंप्यूट कर लेते हैं। तो मीडियन और क्वार्टाइल के रिलेशन पे बेस्ड है, तो इसलिए सी आपका वन से मैच हो जाएगा। और बचा आपका पॉइंट नंबर डी और आपका ऑप्शन नंबर यहाँ लिस्ट टू में भी थ्री बच गया। केली मेजर ऑफ स्क्यूनेस, तो कैसे निकालते हैं आप इसे? आप इसे परसेंटाइल या डिसाइल की फॉर्म में निकाल सकते हैं, तो इसीलिए आप इसे परसेंटाइल से मैच कर देंगे। सो करेक्ट मैचिंग यहाँ पे जो बनेगी that is going to be as per option number three. And my dear friends, different methods of measuring skewness और इनके फॉर्मूलाज आपके साथ डिटेल में डिस्कस किए थे कोर्स के अंदर, तो ये सवाल में आपको कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए थी। चलिए अगला सवाल हमारे पास है, if each value in a given set is increased by k, सभी वैल्यू को k से इंक्रीज कर दिया तो इट विल, तो बेसिकली यहाँ पे पियर्सन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस, इसके तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, तो उन्हीं पे इंपैक्ट यहाँ पे पूछने की कोशिश हो रही है। तो पियर्सन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस अगर आपको निकालना हो तो ये बेसिकली आपका होता है mean minus mode divided by standard deviation, ठीक है जी। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, हर एक वैल्यू को k से इंक्रीज किया, अब k से इंक्रीज किया तो आपका मीन भी k से बढ़ जाएगा और आपका जो मोड है वो भी k से बढ़ जाएगा। स्टैंडर्ड डेविएशन पे ओरिजिन में चेंज होने से, कुछ प्लस माइनस होने से कोई चेंज नहीं आता, तो इसमें तो आपका कोई चेंज आएगा ही नहीं। अगर मीन और मोड दोनों k से बढ़ जाएँगे तो ऊपर न्यूमरेटर की फिगर पे कोई फर्क आएगा या नहीं आएगा? जैसे मैं आपसे कहता हूं कि पहले मीन दस था और मोड आपका आठ था, अब हमने दोनों को दो दो से बढ़ा दिया, k की वैल्यू है टू, इसको भी प्लस टू कर दिया, इसको भी प्लस टू कर दिया, तो पहले इनका डिफरेंस क्या था, टेन माइनस एट टू था, अब क्या हो गया, अब हो गया ट्वेल्व माइनस टेन, अब भी दो रहा, तो न्यूमरेटर में आपका कोई चेंज नहीं आया। तो आपका जो पियर्सन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस है उसके अंदर कोई चेंज नहीं आएगा, डिनोमिनेटर में भी कोई चेंज नहीं आया और न्यूमरेटर के अंदर आप इंडिविजुअल फिगर में तो चेंज आया बट ओवरऑल कोई चेंज नहीं आया, ओवरऑल वो चेंज कैंसिल आउट हो गया, तो इसीलिए कोई चेंज नहीं आया पियर्सन कोएफिशिएंट ऑफ स्क्यूनेस की वैल्यू में। So correct answer is going to be option number two. And my dear friends, आपके साथ Karl Pearson's measure of skewness discuss किया था और साथ ही आपको अरिथमेटिक मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन और मोड की प्रॉपर्टीज भी बताई गई थी, तो अगर आप उस नॉलेज को अप्लाई करते इस सवाल में तो आसानी से आपका आंसर निकल जाता। चलिए अगला सवाल है, the value in one of the series in a bivariate data are multiplied by a constant k. तो यहाँ पे हमने जो सारी वैल्यूज हैं उनको k से मल्टीप्लाई कर दिया, तो आप पूछ रहे हैं which of the following would change as a result of this, किस किस में चेंज आएगा ये हमसे यहाँ पे पूछने की कोशिश इनकी हो रही है। तो आइए देखते हैं किस में चेंज आएगा। तो यहाँ पे हमें चार चीजें दे रखी हैं।
ठीक है जी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपको पता ही होगी कि कोरिलेशन कॉफिशिएंट जो है उसमें ओरिजिन और स्केल दोनों में चेंज कर लो, कोरिलेशन के कॉफिशिएंट में तो कोई चेंज आता ही नहीं है, तो डी में तो कोई चेंज आपका आएगा नहीं। ठीक है जी, स्टैंडर्ड डेविएशन में ओरिजिन का इफेक्ट नहीं आता बट स्केल का आता है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, स्केल का चेंज है तो ये तो आपका इफेक्ट हो ही जाएगा। ठीक है जी, अब बचा Karl Pearson coefficient of correlation. हाँ, तो कार्ल पियर्सन का कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है तो कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन पे तो कोई इफेक्ट ही नहीं आएगा। और कोवेरिएंस बिटवीन द वेरिएबल्स, तो आपके जो वेरिएबल्स का बीच में कोवेरिएंस है वो बेसिकली स्टैंडर्ड डेविएशन की तरीके से ही निकलता है और स्टैंडर्ड डेविएशन के तरह ही इसके अंदर भी आपके स्केल के अंदर चेंज होने से चेंज हो जाएगा। तो बी और सी इनके अंदर आपका चेंज आएगा, ए और डी में नहीं आएगा। तो correct answer is going to be option number 4, B and C only. And my dear friends, आपके साथ डिस्कस किया था कि स्टैंडर्ड डेविएशन जो है उसके अंदर आपका स्केल में चेंज होने से चेंज आ जाता है, कोरिलेशन कोएफिशिएंट के अंदर कोई चेंज नहीं आता independent of origin and scale. और यहाँ पे आपके जो रैंक कोरिलेशन कोएफिशिएंट है वो भी आपको बिल्कुल सेम तरीके से ही काम करता है, तो उसके अंदर भी आपका कोई चेंज नहीं आएगा स्केल और ओरिजिन के चेंज होने से। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा डिस्कशन Previous Year के सवालों पे, नेट 2021 के सवालों पे। अगर आपको इस सेशन का पीडीएफ चाहिए तो आपको वो मिल जाएगा हमारे UGC NET Commerce previous year paper वाला जो Solved course है उसके अंदर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ये कोर्स आप हमारी वेबसाइट से परचेज कर सकते हैं या फिर आप हमारी ऐप से भी परचेज कर सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, ये था आज का हमारा डिस्कशन। अगर आपको आज का सेशन पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो डू सब्सक्राइब इट, और रेगुलर अपडेट्स के लिए हमें टेलीग्राम पे भी आप फॉलो करें। आपकी कोई क्वेरी है कोर्स से जुड़ी हुई या फिर आप कुछ हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो आप हमें मेल कर सकते हैं या फिर आप हमें व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे दिया है। So this is it for today. Thank you, bye, take care, all the best and keep watching Everstudy Classes.